नमस्कार साथियों, आप लोग देख रहे होंगे कि जो आपकी ये क्लासें ली जा रही हैं ये आपकी UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और इसमें आपने देखा है कि हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास भी कवर कर चुके हैं और फिर उसके बाद आपने देखा है मध्यकालीन भारत का इतिहास भी, एक एक चैप्टर को हम लोगों ने बड़े विस्तार से चर्चा की हुई है। उसके बाद हम लोगों ने आधुनिक भारत का इतिहास कवर करना शुरू किया और इसमें लास्ट क्लास में आधुनिक भारत में जो चर्चित व्यक्ति रहे हों, चाहे भगत सिंह हों, सरदार वल्लभ भाई पटेल हों, या आप देखिए भीमराव अंबेडकर साहब हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, या आप देखिए गांधी जी हों, इस तरह के तमाम लोगों के बारे में हम लोगों ने बात की थी और जिनका आप देखते हैं कि देश की आज़ादी में योगदान भी रहा है। आज की इस क्लास में हम लोग भारत की आज़ादी के बाद 1947 से लेकर 1964 के बीच क्या-क्या हुआ उस पर बात करेंगे हम लोग। और आप सभी जानते हैं कि हमें 15 अगस्त 1947 को आज़ादी तो मिल गई थी, लेकिन उसके बाद भी हमारे सामने बहुत सारी समस्याएं खड़ी हुई थी। सबसे बड़ी समस्या तो जो रजवाड़े थे, जो देसी रियासतें थीं, उन्हें एक जगह ला पाना बड़ा मुश्किल था, एक झंडे के नीचे ला पाना बड़ा मुश्किल था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सभी रियासतें अलग-अलग देश बनने का ख्वाब देख रही थीं और 565 के करीब आप देखिए रियासतें थीं। अगर सोचिए आप लोग कि अगर सभी देश अगर आज़ाद हो जाती तो आप सोचिए कि कितने हमारे देश में, एक देश में कितने देश हुआ करते हो। तो इस पर हम लोग विस्तार से बात कर लेते हैं। इससे पहले आप लोगों को बता दूं कि आप में से कई लोगों का ये सवाल भी रहता है, क्या ये क्लासें आपकी वनडे एग्जाम, जैसे आप देखते हैं कि सेंट्रल लेवल पर SSC, Bank, Railway, या आप देखिए स्टेट लेवल पर शिक्षक भर्ती या होती रहती हैं, पुलिस के लिए होता रहता है, कांस्टेबल के लिए होता रहता है, दरोगा के लिए होता रहता है, पटवारी के लिए होता रहता है, इनके लिए भी महत्वपूर्ण है। तो याद रखिए जिस भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, अगर उसमें इतिहास से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उन सभी एग्जाम्स के लिए ये क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगी। और एक बात और बता देता हूँ कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर जरूर उठा के देख लीजिएगा, एक ओवरव्यू आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो आपका प्रीलिम्स का सिलेबस है ना, जिसमें आप देखते हैं इतिहास पूछा जाता है, आप देखते होंगे कि आपका संविधान पूछा जाता है, भूगोल पूछा जाता है, अर्थव्यवस्था पूछी जाती है, और आप देखते होंगे कि आपका विज्ञान पूछा जाता है। तो ये सभी क्लासें आपको चैप्टर वाइज चैप्टर इस प्लेलिस्ट सूची में मिल जाएंगी, वहां जाकर आप लोग क्रम से देख सकते हैं। और अगर आपके पास टाइम है तो एक काम और करिएगा, आप लोग आप लोग NCERT बुक्स जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो स्वातंत्र्योत्तर युग को देखते हैं हम लोग।
एक बार भारत की map को देख लीजिए, आज के भारत की map को देखिए, हमारा प्यारा भारत है और इसे बनने में आप सोचिए कि कितने लोगों ने अपनी जान दी, कितने लोगों को यातनाएं झेलने पड़ी, समझ रहे हैं आप लोग। और आप देखिए कि पहले पाकिस्तान और ये बांग्लादेश भी हमारा हिस्सा हुआ करता था। 1947 में पाकिस्तान और बांग्लादेश अलग हो गए थे और बांग्लादेश पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है, बांग्लादेश आज़ाद होता है। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। आज के समय में आप देखेंगे तो पाकिस्तान से हमारे गुजरात हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, जम्मू कश्मीर हो, लद्दाख, इन सभी राज्यों की सीमा लगती है। और बांग्लादेश से अगर आप देखें तो आप देखिए पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की सीमा लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप सभी जानते हैं जम्मू कश्मीर का विवाद आज भी बना हुआ है। यहाँ जूनागढ़ आप देखिए, हैदराबाद देखिए, ये लास्ट तक लड़ती रही, ये कहती रही कि हमें आज़ाद होना है, आज़ाद देश बनना है, बाद में कहने लगी हमें पाकिस्तान में मिलना है। तो हमारे देखिए जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, पहले हमारे गृह मंत्री, उप प्रधानमंत्री, इनको देश की एकता, जो एकीकरण किया है देश का, इन्हें इसका श्रेय जाता है। और कहते हैं कि कहानियां तरह तरह की कहानियां लिखी गई हैं कि कहते हैं कि ये जाते थे देसी रियासत के जो राजा थे, उन्हें पहले बड़े प्यार से मतलब मनाते थे कि हम आपको इतनी शक्तियां दे देंगे, हम आपको ये दे देंगे, वो दे देंगे, आप मान जाइएगा। और आप देखेंगे कि जब ये नहीं मानते थे तो कह देते हैं कि हम सेना भेज देंगे। और आप सभी जानते हैं कि देश की आज़ादी में सभी लोग आज़ाद होना चाह रहे थे, इसलिए उन्होंने लड़ाई लड़ी थी, किसी राजा को गुलाम बनना नहीं चाह रहे थे। तो इसलिए आप देखिए कहीं प्यार से जहाँ काम हो गया वहाँ प्यार उन्होंने दिखाया, और जहाँ आप देखिए पुलिस की ज़रूरत पड़ी, सेना की ज़रूरत पड़ी, वहाँ सेना के से आप देखिए काम चलाया। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं। 15 अगस्त 1947 को भारत ने अपनी आज़ादी हासिल की और एक तरफ जहां देश के कुछ भागों में खुशियां मनाई जा रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ देश के कई हिस्से सांप्रदायिकता की आग में जल रहे थे। और कहते हैं कि जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ, इससे आप देखिए लाखों लोग प्रभावित हुए और आप देखिए लाखों लोग मारे भी गए। समझ रहे हैं आप लोग जो ये दंगे हुए, और इसके कारण आप देखिए कि हमारे जो भी महापुरुष उस समय रहे हैं उनके पास कोई विकल्प भी नहीं बचा था कि पाकिस्तान को एक बनाकर रखा जाए, और इसीलिए पाकिस्तान को अलग करना पड़ा। और आप में से कई लोग हैं कि आप देखिए कि कहते रहते हैं कि गांधी जी की गलती है, इसकी गलती है, उसकी गलती है, लेकिन मुझे लगता है कि जो इस बात को कहते हैं उन्होंने असल में इतिहास पढ़ा ही नहीं है। आप सभी जानते हैं कि आपके मान लीजिए किसी घर परिवार में चार मेंबर हैं, चारों के बीच आप देखिए डेली लड़ाई होती हो, झगड़ा होता हो, मारपीट होती हो, तो मुझे लगता है कि एक बाप, समझदार बाप यही करता है कि उन्हें अलग कर देता है कि आप अलग अलग हो जाइए और शांति रखिएगा। और यही आप देखेंगे उस समय आपके जो पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, या आप देखिए कि आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हों, या आप देखिए गांधी जी हों, उनके सामने रास्ता भी यही था और यही उन्होंने किया भी।
गांधी जी का अखंड भारत का सपना चूर चूर हो गया और आज़ादी तो प्राप्त हुई, लेकिन यह कई समस्याओं साथ लेकर आई। इन समस्याओं को तीन भागों में बांटा जा सकता है। सबसे पहले आप देखिए तत्कालिक समस्या, जो सबसे पहले समस्या खड़ी हुई थी, रजवाड़ों का विलय। इन जो देसी रियासतें थी इनका विलय किस तरह से किया जाए, यही सबसे पहले समस्या खड़ी हुई थी। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका सांप्रदायिक दंगों का पर नियंत्रण कैसे, सांप्रदायिक दंगे जो चल रहे थे इन्हें कैसे रोका जा सके। फिर पाकिस्तान से आए 60 लाख शरणार्थियों को पुनर्वास किस तरह से उपलब्ध किया जाए। अब आप सोचिए कि देश का बंटवारा हुआ और इस जगह जो लोग रह रहे थे उन्हें अब देखिए यहाँ नहीं रहना है, उन्हें यहाँ आना है, भारत में आना है, भारत देश में शामिल होना है। तो आप सोचिए वहाँ अपनी जमीन जायदाद सब कुछ छोड़ के आएंगे घर, तो आप देखिए यहाँ उन्हें बसाने में बड़ी प्रॉब्लम होगी और उन्हें भी प्रॉब्लम होगी और हमारी सरकार को भी प्रॉब्लम होगी। तो ये भी समस्या खड़ी हुई थी। उसके बाद आप देखेंगे कि भारत पाकिस्तान सीमा का निर्धारण कैसे हो। आज भी आप देखिए भारत पाकिस्तान के बीच सीमा विवाद बना हुआ है, तो ये भी समस्या थी। लेकिन आप लोग कहेंगे कि रेड क्लिफ रेखा थी। आप देखिए रेड क्लिफ रेखा हो जो भारत और पाकिस्तान के बीच देखने को मिलेगा, या मैकमोहन रेखा हो चाइना, या फिर आप देखिए कि आपका भारत के बीच देखने को मिलेगी। डूरंड रेखा पहले जब तक पाकिस्तान भारत का हिस्सा था, भारत और आप देखेंगे अफगानिस्तान के बीच लगती थी, लेकिन आप देखिए अब अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच देखने को मिलेगी। लेकिन इन सीमाओं का ये एक तरह से माने तो चाइना कहता रहता है कि ये हमारे समय खिंची ही नहीं गई है तो हम नहीं मानेंगे इसे, अंग्रेजों ने इस सीमा को तय किया था। और इसी तरह से पाकिस्तान देखिए, पाकिस्तान हरकतें करता रहता है। कम्युनिस्ट विद्रोहों पर नियंत्रण किस तरह से पाया जा सके, ये हमारे देश में ही देखने को मिल रही थी। रियासतों का पुनर्गठन कैसे हो, भाषा संबंधी समस्याएं कैसी हो, और जनजातीय समस्याएं भी खड़ी हुई थी, ये तत्कालिक समस्याएं थी। मध्यकालिक समस्याओं की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि इसमें इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगी संविधान का निर्माण किस तरह से हो, चुनाव का आयोजन किस तरह से किया जाए। और दीर्घकालिक समस्याओं की बात करें तो राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहन और राष्ट्र का सुदृढ़ीकरण कैसे करें, और तीव्र आर्थिक विकास और नियोजन प्रक्रिया का आरंभ कैसे करें, और सुदृढ़ निवेश नीति कैसे बनाएं। और यहाँ आप लोगों को तीन डेटें आप लोग काफी सुनते होंगे, एक तो 15 अगस्त 1947 यानी कि 15 अगस्त, एक आप देखते हैं 26 नवंबर, एक आपका 26 जनवरी। तो आपको बता दूं कि 15 अगस्त को आप लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं क्योंकि 15 अगस्त 1947 को आपको आज़ादी मिली। 26 नवंबर को आप लोग संविधान दिवस मनाते हैं क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू हो चुका था। 26 जनवरी 1950 को आप देखेंगे कि आपका गणतंत्र दिवस मनाया जाता है 26 जनवरी को, क्योंकि पूरी तरह से आप देखिए संविधान भी आपका लागू हो चुका था कब, 26 जनवरी 1950 में। और बहुत सारी आप देखिए संस्थाओं की भी स्थापना इस दिन हो चुकी थी, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, ठीक है।
और आप देखेंगे इसके बाद राष्ट्रीय अस्थायी सरकार ने 27 जून 1947 को सरदार पटेल से नवगठित रियासत विभाग का अतिरिक्त कार्यभार संभाला और उसके मुख्य सहायक सचिव बीपी मेनन थे। तो बीपी मेनन साहब का भी आप देखिए कि योगदान भारत को की एकता में है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। और 15 अगस्त 1947, 15 अगस्त 1947 को आप देखेंगे तक केवल जूनागढ़ और जम्मू कश्मीर और हैदराबाद को छोड़कर सभी रजवाड़े भारत में शामिल हो गए थे। लेकिन ये समस्याएं बाद में बनी रहीं, जूनागढ़ हो, जम्मू कश्मीर हो, हैदराबाद हो। जूनागढ़ सौराष्ट्र के तट पर एक छोटी सी रियासत थी जो चारों ओर से भारतीय भूभाग से घिरी हुई थी। गुजरात के पास आप देखेंगे, यहाँ गुजरात देख लीजिए आप लोग, आज का गुजरात देखते हैं ना, तो यहाँ की बात हो रही है, ठीक है। और आप देखेंगे कि इसके नवाब ने 15 अगस्त 1947 को अपने राज्य का विलय पाकिस्तान में घोषित कर दिया। राज्य की अधिकांश जनता हिंदू थी यहाँ की और राजा मुस्लिम थे और भारत में शामिल होने की इच्छुक थी जनता यहाँ की, और उसने जन आंदोलन प्रारंभ कर दिया और जिससे नवाब भागने को मजबूर हो गए। यानी कि आप देखिए ये अंग्रेजों से ऐसा हाल कर रहे थे कि आप देखिए कि जनता तैयार ही नहीं है, जनता अलग होना चाह रही है, भारत में शामिल होना चाह रही है, और यहाँ के राजा आप देखेंगे कि पाकिस्तान में जाने की बात कर रहे हैं, तो यहाँ की जनता ने ही जन आंदोलन कर दिया और आप देखिए नवाब यहाँ से भाग गए पाकिस्तान और भारत में ये शामिल हो गया। जूनागढ़ के दीवान शाहान शाहनवाज शाहनवाज भुट्टो जुल्फिकार अली भुट्टो के पिता थे। इन्होंने भारत सरकार को हस्तक्षेप करने के लिए आमंत्रित किया और फरवरी 1948 में एक जनमत संग्रह कराया गया जो भारत के पक्ष में गया। फिर आती है जम्मू कश्मीर रियासत का शासक हरि सिंह एक हिंदू था, जबकि राज्य की आप देखेंगे 75% जनता मुसलमान थी। जूनागढ़ में अलग था, जूनागढ़ में मुस्लिम शासक था, यहाँ का राजा था और यहाँ की अधिकांश जनता हिंदू थी। लेकिन जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे हिंदू राजा है, लेकिन अधिकतर जनसंख्या मुस्लिम आपको देखने को मिलेगी। और हरि सिंह भारत और पाकिस्तान दोनों में विलय से बचना चाहते थे, और जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता शेख अब्दुल्ला इसका भारत में विलय चाहते थे, ये अपने आप को स्वतंत्र देश बनाए रखना चाहते थे। और आप सभी इस बात को जानते हैं कि अगर भारत तो चलिए मान जाता है इस बात को, लेकिन आप देखिए कि पाकिस्तान कभी ना मानता। और आप देखिए भारत मान भी गया था, फिर पाकिस्तान ने जब इन पर हमला किया तो उसके बाद ये आप हमारे पास भागते हुए आए। और 24 अक्टूबर 1947 को महाराजा ने कश्मीर के भारत में विलय पर हस्ताक्षर कर दिए और शेख अब्दुल्ला को रियासत का प्रमुख बनाया। 1 जनवरी 1948 को भारत द्वारा कश्मीर विवाद संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को प्रेषित किया गया, यानी कि भेजा गया। अब आप लोग कहेंगे कि यूएन के बारे में बता दीजिए, इस तरह की संस्थाओं से भी आप देखते हैं कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं, तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा। और यूएन के बारे में बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। और आप देखेंगे 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और न्यूयॉर्क यूएसए में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा इसका।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के बारे में अगर हम लोग बात करें, यूएनएससी के बारे में, तो आप सभी जानते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 में। और इसमें आप देखेंगे इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को कहाँ देखने को मिलेगा? इसका हेडक्वार्टर भी न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ आप लोग एक बात याद रखिएगा कि इसी को गलती माना जाता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की गलती मानते हैं कि इन्हें संयुक्त राष्ट्र में ये मुद्दा नहीं ले जाना चाहिए था, और उसी कारण से आज भी आप देखिए फंसा हुआ है ये मुद्दा। और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में 5 स्थायी सदस्य हैं, जिसमें चाइना, फ्रांस, रूस, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका, और 10 इसमें अस्थायी सदस्य देखने को मिलेंगे। और एक बात याद रखिए, इनके पास एक वीटो पावर है, यानी कि आप देखिए कि स्पेशल शक्ति मिली हुई है कि मान लीजिए कोई प्रस्ताव को अगर आप देखिए पास करवाना है तो आप देखिए पाँचों सदस्य इसमें सहमत होना चाहिए। अगर एक सदस्य भी आप देखिए उस प्रस्ताव के विपक्ष में है तो वो प्रस्ताव पास नहीं होगा। ये भी आप लोगों को क्लियर मालूम होना चाहिए। कई बार पूछ लेता है सदस्यों के बारे में कि पांच कौन-कौन से स्थायी सदस्य हैं इसमें, ठीक है। तो इन्हें आप लोग, इन्हें आप देखिए महान शक्तियां भी कहते हैं आप लोग, क्या कहते हैं, महान शक्तियां भी कहते, कह देते हैं आप लोग इसे। और 10 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को जम्मू कश्मीर की संविधान सभा द्वारा भारत में राज्य के विलय की सहमति दी गई और 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जम्मू कश्मीर का नया संविधान लागू किया गया, जो आप देखते हैं कि 2019 में 370 खत्म कर दिया गया, 35 से खत्म कर दिया गया। अब आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, आपका एक आपका जम्मू कश्मीर देखते हैं और एक आप लद्दाख देखते हैं। और map में आप लोग देख भी सकते हैं, देखिए लद्दाख है, लद्दाख की राजधानी लेह है, जम्मू कश्मीर की श्रीनगर और जम्मू देखने को मिलेगी। और दिल्ली की तरह जम्मू कश्मीर में विधानसभा हो गई, ठीक है। और लद्दाख की सीमा आप देखिए चाइना से लगती है, अफगानिस्तान से लगती है, पाकिस्तान से, जबकि जम्मू जम्मू कश्मीर की केवल पाकिस्तान से। अब देखिए सीधी सी बात याद रखिए कि वो सभी प्रावधान यहाँ भी लागू होंगे जो बाकी राज्यों में लागू होते थे। हैदराबाद की रियासत भारत की सबसे बड़ी रियासत थी और हैदराबाद के निजाम ने नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत सरकार के साथ एक यथास्थिति संधि पर हस्ताक्षर किया और हैदराबाद की जनता ने निजाम के विरुद्ध आंदोलन छेड़ दिया और निजाम ने एक उग्रवादी मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन इत्तिहाद उल मुसलमीन को बढ़ावा दिया। और आज भी आप देखते हैं असदुद्दीन ओवैसी आप लोग देखते हैं ना, वहाँ अपना ही बात करता रहता है और आपको मालूम है कि अच्छी पकड़ भी है उसकी वहाँ। हैदराबाद रियासत को भारत में मिलाने के लिए सरकार ने ऑपरेशन पोलो चलाया और नवंबर 1948 में इसका भारतीय संघ में विलय कर लिया गया। तो ऑपरेशन पोलो भी आप लोग याद रखिएगा।
एक लंबी संधि वार्ता के बाद फ्रांसीसियों ने नवंबर उन्नीस सौ चौवन में तीन भारतीय क्षेत्रों, जिसमें आप देखें पांडिचेरी, चेन्नई के पास, चंद्रनगर, कलकत्ता के पास और माहे कालीकट के को भारत को सरकार को सौंप दिया। अब फ्रांसीसियों को भी समझ में आ गया था कि संधि ही करना बेहतर है, वरना ये जबरदस्ती छुड़ा लेंगे और यहाँ से भागना पड़ेगा। और पुर्तगाल के पास भारत के तीन क्षेत्र थे, गोवा, दमन और द्वीप। नेहरू ने 17 दिसंबर 1961 को रात गोवा में भारतीय सेना को प्रवेश करने का आदेश दे दिया और 19 दिसंबर आप देखिएगी 1961 को इन तीनों क्षेत्रों को भारत में मिला लिया गया, दो ही दिन में खत्म कर दिया गया। और 8 अप्रैल 1950 को भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों के बीच अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के सवाल को सुलझाने के लिए नेहरू लियाकत समझौता होता है, क्योंकि आप देखिए कि बहुत सारे हिंदू पाकिस्तान भी गए हुए थे और आप देखिए भारत में तो मुस्लिम रहे ही। हिंदू संप्रदायवादियों द्वारा इस समझौते को अस्वीकार कर दिया गया और बंगाल दो के दो कैबिनेट मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी और केसी नियोगी ने मंत्रिमंडल से विरोध स्वरूप त्यागपत्र भी दे दिया था अपना इस्तीफा। और सर्वप्रथम 1920 के नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग उठी थी। इसके बाद 1928 में नेहरू रिपोर्ट में भी यह मांग दोहराई गई थी। और संविधान के सभा ने 1948 में एस के धर के नेतृत्व में भाषाई राज्य की आयोग की नियुक्ति की और धर आयोग ने एस के धर भी कहते हैं और दर भी कह देते हैं कई लोग इसे। आयोग ने भाषा के आधार पर प्रांतों के गठन को नकार दिया क्योंकि इसका मानना था इससे राष्ट्रीय एकता को खतरा और प्रशासन के लिए भारी असुविधा स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अब आप देखिए कोई भी कह देता कि भाषाई आधार पर हमारे भी इस रियासत का भी गठन कर दीजिए। उन्नीस सौ उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को एक विख्यात स्वतंत्रता सेनानी पोट्टी श्री रामलू ने अलग आंध्र प्रदेश की मांग को लेकर आमरण अनशन किया और आमरण अनशन इतने लंबे समय तक किया कि इनकी डेथ हो जाती है और अंठावन दिन बाद उनकी मौत हो जाती है और अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में अंततः आंध्र प्रदेश अस्तित्व में आता है। इसके साथ ही तमिल भाषा भाषी राज्य के रूप में तमिलनाडु भी बनाया गया। और आप देखिए क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, कई एग्जाम में पूछ लेता है कि भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन था? आंध्र प्रदेश। ठीक है, नेहरू ने अगस्त उन्नीस सौ तिरपन में एक और राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया जिसके सदस्य फजल अली, के एम पनिक्कर, हृदयनाथ कुंजरू बनाए गए थे। इन तीन नामों को याद रखिए। आयोग ने बंबई पंजाब को भाषाई आधार पर बांटने का विरोध किया और नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में संसद द्वारा राज्य पुनर्गठन विधेयक पास किया गया। इसमें चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेशों की व्यवस्था की गई। राज्य पुनर्गठन आयोग और विधेयक के खिलाफ सबसे ज्यादा विरोध महाराष्ट्र में हुआ था।
और प्रसिद्ध अंग्रेज वेरियर एल्विन ने अपना पूरा जीवन पूर्वोत्तर और मध्य भारत के जनजातीय लोगों के व्यतीत के बीच व्यतीत किया और स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार की जनजातियों के प्रति नीति विकसित करने में उनका काफी योगदान भी रहा। नेहरू और वेरियर एल्विन की नीतियों को सबसे अच्छी तरह उत्तर पूर्वी पूर्व सीमा एजेंसी नेफा में लागू किया गया और नेफा को असम के सीमावर्ती हिस्से से अलग कर 1948 में बनाया गया। और 1922 में इसमें में गांधी जी ने यह मांग की कि देश का भविष्य जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा तय किया जाना चाहिए। और कांग्रेस समाजवादी पार्टी ने 1934 में स्पष्ट रूप से संविधान सभा की मांग की। और संविधान सभा के महत्व और अर्थ की पूर्ण व्याख्या कांग्रेस ने 1936 के अपने लखनऊ अधिवेशन में की थी। और उन्नीस में आप देखेंगे कम्युनिस्ट केरल राज्य में ई एस नंबूदरीपाद के नेतृत्व में सरकार बनाने में सफल रहे, जो लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई दुनिया की पहली कम्युनिस्ट सरकार थी। और यह कम्युनिस्ट सरकार 1961 में भंग कर केरल राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया था। आज भी आप देखिए केरल में कम्युनिस्टों का प्रभाव है। आप पश्चिम बंगाल में देखिए काफ़ी है। अब तो पश्चिम बंगाल में ख़त्म भी होते जा रहे हैं, पहले अच्छा दबदबा था, लंबे समय तक आप देखिए उनकी सरकार भी रही है। 1955 में अवाड़ी अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता उच्च गरार नवल राय डेवर कर रहे थे, कांग्रेस के समाजवादी समाज का आदर्श स्वीकार किए जाने संबंधी प्रस्ताव को स्वीकृत किया मिल गई। और सोशलिस्टों ने 1946 में कैबिनेट मिशन का विरोध किया और संविधान सभा का अंग बनने से इनकार कर दिया। उन्होंने ना तो अंतरिम सरकार में शामिल होना स्वीकार किया, ना ही कांग्रेस कार्य समिति में। और सोशलिस्ट पार्टी ने माउंट बेटन योजना को अस्वीकार कर दिया और भारत विभाजन का विरोध भी किया इन्होंने। किसका? भारत विभाजन का। और आप देखेंगे सितंबर उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ बावन में जेबी कृपलानी की अध्यक्षता में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ और अशोक मेहता इसके महासचिव बने। और उन्नीस सौ उनचास में सी एन अन्नादुरई ने द्रविड़ मुन्नेन मुन्नेत्र कड़गम की स्थापना की। उन्नीस सौ बहत्तर में डीएमके के विभाजित हो जाने और एमजीआर ने ऑल इंडिया द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम का गठन किया। उन्नीस सौ चौवन में आप देखेंगे सर एम विश्वेश्वरैया ने अपनी पुस्तक the planned economy for India में राष्ट्रीय आय को 10 वर्षों में दोगुना करने का लक्ष्य रखा। इन्हें भारत की योजना का जनक भी कहते हैं आप लोग, एम एस सर एम विश्वेश्वरैया को। और 1944 में ब्रिटिश सरकार ने पहली बार department of planning and development का गठन किया। इसका कार्यभार सर अर्देशिर दलाल को दिया था। और 1946 में आप देखेंगे नेहरू की अंतरिम सरकार की केसी नियोगी की अध्यक्षता में एक सलाहकारी नियोजन बोर्ड का गठन किया गया। और योजना आयोग की स्थापना केसी नियोगी समिति की सिफारिश पर 15 मार्च उन्नीस सौ बावन को की गई थी। और आगे चलकर आप देखते हैं कि 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आपका नीति आयोग आ चुका है। ठीक है, 6 अगस्त उन्नीस सौ बानवे को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया, जो योजना आयोग की से उच्च निकाय है।
और सिर्फ जम्मू कश्मीर ही ऐसा राज्य था जहां 1955 के मध्य तक हदबंदी कानून पूरी तरह लागू हुआ था। और 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को आचार्य विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन शुरू किया था। और विनोबा का पहला भूदान 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को आंध्र प्रदेश के तेलंगाना क्षेत्र में पोचमपल्ली ग्राम में मिला था। और आचार्य विनोबा भावे ने सर्वोदय समाज की स्थापना की, जो रचनात्मक कार्यकर्ताओं का अखिल भारतीय संघ था। इसका उद्देश्य देश में अहिंसात्मक तरीके से सामाजिक परिवर्तन लाना था। 1955 के अंत में आप देखें भूदान आंदोलन में ने ग्राम दान का रूप धारण किया और ग्राम दान आंदोलन की शुरुआत उड़ीसा में हुई थी। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर की शिक्षा बड़ौदा के महाराजा द्वारा प्रदान स्कॉलरशिप के सहारे अमेरिका में हुई थी। और आप सभी जानते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब को आप लोग क्या कहते हैं, संविधान का पिता भी आप लोग कहते हैं। क्या कहते हैं, संविधान का पिता। 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी और 1942 में जनजाति संघ फेडरेशन की स्थापना इन्होंने की, भीमराव अंबेडकर साहब ने। वैज्ञानिक और अनुसंधान के संगठन और निर्देशित हेतु वैज्ञानिक अनुसंधान और प्राकृतिक संसाधनों से संबद्ध संबंधित मंत्रालय की स्थापना करने वाला भारत विश्व का प्रथम देश था। और भारतीय नीति विदेश नीति का मुख्य आधार 1927 का मद्रास अधिवेशन है। और इसी वर्ष अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने पार्टी के अंदर ही नेहरू की अध्यक्षता में एक विदेश मंत्रालय बनाया था। और मार्च अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस में नई दिल्ली में एशियाई संबद्ध सम्मेलन का आयोजन किया गया था। और इस सम्मेलन में 25 से अधिक देशों से लगभग आप देखें 250 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। और 1955 में बंडोंग सम्मेलन में उन्नीस उनतीस अफ्रीकी एशियाई देशों ने भाग लिया। और इसी सम्मेलन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गुट निरपेक्ष के नैतिक सूत्र का स्पर्श किया था। और दस, दस जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को छह गुट निरपेक्ष देशों द्वारा चीन भारत तनाव को हल करने के लिए कोलंबो प्रस्ताव की घोषणा की थी। चीन जन गणतंत्र को 1 जनवरी 1950 को मान्यता देने वाला प्रथम देश भारत ही था। और आज देखिए भारत के लिए मुसीबत बना हुआ है। महात्मा गांधी के आर्थिक विचारों विचारों से प्रभावित श्री मन्ना नारायण ने 1944 में एक योजना बनाई और जिसे आमतौर पर गांधीवादी योजना के नाम से जानते हैं। 1945 में एम एन रॉय ने जन योजना प्रस्तुत की जिसे लागू नहीं किया जा सका। और जनवरी 1950 में जयप्रकाश नारायण ने सर्वोदय योजना प्रस्तुत की और भारत में सर्वोदय योजना के कुछ अंशों को स्वीकार कर लिया गया। और फिर आप देखेंगे 1914 में ब्रिटेन के पहले पहल पर शिमला में चीन, तिब्बत और ब्रिटेन के बीच त्रिपक्षीय सम्मेलन हुआ और जिसमें चीन के अधिराज्य को स्वीकारते हुए तिब्बत को दो भागों, बाहरी तिब्बत और भीतरी तिब्बत में बांट दिया गया था। और पहले आप देखिए तिब्बत अलग हुआ करता था, ये हिस्सा देख रहे हैं आप लोग, ये अलग हुआ करता था। और आप देखेंगे 31 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को दलाई लामा ने भारत में राजनीतिक शरण ली और जिसे चीन ने अपने विरुद्ध भारतीय कार्यवाही घोषित किया, इसका विरोध भी किया था।
तो चलिए आज़ादी के बाद की कहानी हो गई। अब देखिए आपकी कुछ सवाल हो, सुझाव हो, सलाह हो तो आप दे सकते हैं, बिल्कुल दीजिएगा, ज़रूरी रहती है आपकी सुझाव, आपकी सलाह। अगली क्लास एक और आपकी बचती है आधुनिक भारत की, और इसमें हम लोग जो तिथि रही है महत्वपूर्ण और जिन घटनाओं से वो जुड़ी रही हैं उनके बारे में एक ओवरव्यू हम लोग ले लेंगे, क्योंकि आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम में खासकर और प्रीलिम्स में खासकर आप देखिए UPSC हो या आप देखिए कि आपका स्टेट PCS, और स्टेट PCS जब कहा जाता है ना तो इसमें आप देखिए MPPSC, बिहार PCS, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, फिर चाहे आप देखिए राजस्थान, उत्तर प्रदेश, यूपी PCS, सभी ये आ जाते हैं। सिविल सर्विस की तरह आप देखते होंगे कि आपके राज्यों में स्टेट PCS का एग्जाम होता है। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।